नमस्ते, Radhe Radhe, hello everyone, welcome to our channel Bioverse the universe of biology. तो आज मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ regulate regulation of Glycolysis, ठीक है। इसके पहले हमने क्या पढ़ा था? इसके पहले हमने Glycolysis कवर कर लिया था और फिर Glycolysis के बाद हमने पायरुवेट जब बना, उस पायरुवेट का फेट क्या होता है, यानी कि एन एरोबिक होगा, एरोबिक होगा, ये सारी चीज़ें हमने पढ़ ली थी। फर्मेंटेशन क्या होता है, ऑक्सीडेटिव डिकार्बोक्सिलेशन क्या होता है, सब कुछ हमने कवर कर लिया था। आज जो चीज़ हम पढ़ने वाले हैं वो पढ़ने वाले हैं regulation of Glycolysis. जैसे कि प्रीवियस क्लासेस में आपने सेल साइकिल पढ़ा था, तो सेल साइकिल में आपने cell regulation of cell cycle पढ़ा था। किसी चीज़ का रेगुलेशन इसलिए पढ़ा जाता है ताकि आप उस चीज़ का फंक्शनिंग अच्छे से हो, जब ज़रूरत हो तेज़ कर दी जाए, जब ज़रूरत हो धीरे कर दिया जाए। जैसे कि आपके घर में एसी होगी, आपके घर में फ़ैन होगा, हर उसमें क्या होता है, रेगुलेटर लगा होता है। जैसे अगर मैं फ़ैन की बात करूँ, पंखे की बात करूँ, तो उसमें भी गोल सा एक बटन लगा होता है कि आप उसको वन पे कर दीजिए, टू पे कर दीजिए, थ्री पे, फोर पे, ठीक है। और जब आपको ज़रूरत हो, जब आपको ठंडी लगे तो आप कम कर दीजिए। सेम प्रोसेस एसी के साथ होता है। तो यही सेम प्रोसेस आपकी Glycolysis के साथ हो रहा है। ज़रूरी नहीं है कि आपको हमेशा बहुत ज़्यादा एटीपी की ज़रूरत पड़े और बहुत कम एटीपी की ज़रूरत पड़े। तो इस प्रोसेस को रेगुलेट करने के लिए कुछ रेगुलेटर लगते हैं, ठीक है। अगर Glycolysis की बात करें तो ये एक मेटाबॉलिक pathway है जिसका काम है ग्लूकोज को पायरुवेट में कन्वर्ट करना और एटीपी प्रोड्यूस करना, एनएडीएच निकालना, जो बेसिकली जाके फिर लास्ट में H plus ion के फॉर्म में आएगा, जो एटीपी बनाएगा, ठीक है। अभी आप आगे इसको पढ़ेंगे भी। It is controlled to ensure that cell efficiently produced energy and respond to metabolic demand. Metabolic demand क्या है, कब एटीपी की ज़रूरत है। जैसे अब लैक्टिक एसिड जब चलेगा तो दो ही एटीपी निकलेगा, जैसा कि आप सबने पढ़ा एनारोबिक रेस्पिरेशन में लैक्टिक एसिड जब बन रहा है, अल्कोहलिक फर्मेंटेशन हो रहा है, लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन हो रहा है, तो वहाँ एटीपी कम प्रोड्यूस हो रहा है, वहाँ मेटाबॉलिक डिमांड जैसी है वैसी एटीपी प्रोड्यूस हो रही है। और जनरल जो एरोबिक pathway में चल रहा है वहाँ एटीपी का प्रोडक्शन ज़्यादा हो रहा है, ठीक है। तो उस चीज़ को रेगुलेट करने के लिए सेल साइकिल का रेगुलेशन होता है। कई सारे बेसिस पे होता है, कुछ की पॉइंट्स है, जैसे कि रेगुलेशन के लिए आप अगर देखें तो दो डायग्राम मैंने दे रखे हैं यहाँ पे। अगर आप दो मार्क की बात करें, यहाँ पे जो नीचे दे रखे हैं, ठीक है, अगर ऐसा वाला मार्क कहीं होता है तो इसका मतलब है कि जो एंजाइम्स हैं एक्टिवेट हो रहे हैं, ठीक है, एक्टिवेट, एक्टिवेटर एंजाइम्स हैं, वहाँ पे चीज़ें एक्टिवेट हो रही हैं, काम चल रहा है। और कहीं भी अगर ऐसा मार्क दे तो इसका मतलब है स्टॉप करना, ठीक है, इनहिबिट करना या हॉल्ट करना, किसी चीज़ को रोकना, बेसिकली रोकने से है हॉल्ट, ठीक है, हॉल्ट करना।
तो यहाँ पे आप देखेंगे कि अगर जो एक कन्वर्जन प्रोसेस है, जब ग्लूकोज फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट से क्या होता है, फ्रक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट बनता है, तो यहाँ पे एक एंजाइम लगता है फॉस्फोफ्रक्टोकाइनेज, ये एक्टिवेट रहता है अगर यहाँ पे किसका एडिशन हो, एएमपी का एडिशन हो, तब ये एक्टिवेटेड रहता है। और इसको जब रोकना होता है तो एक एंजाइम आता है जिसको कि हम कहते हैं एटीपी सिट्रेट। एटीपी सिट्रेट आता है और वो इसको क्या कर देता है, रोक देता है इस मार्क से, आप समझ रहे होंगे, ठीक। तो एटीपी सिट्रेट क्या करता है, रोकने का काम करता है बेसिकली इसको। इस ये इसका क्या हो रहा है, रेगुलेशन। ज़रूरत है तो एएमपी आ रहा है, ये काम चल रहा है, ज़रूरत पड़ेगी तो इसको रोक दिया जाएगा। उसी तरीके से कुछ एंजाइम रेगुलेशन अलग अलग स्टेजेस पे होते हैं, जैसे हेक्सोकाइनेज, आप सबको पता है हेक्सोकाइनेज या ग्लूकोकाइनेज Glycolysis के फर्स्ट स्टेप पे यूज़ होता है एंजाइम। इसका मैंने ट्रिक भी आप सबको बताया था। तो ये जो एंजाइम है ये क्या होता है, ये अगर इसको रोकना है हेक्सोकाइनेज को तो यहाँ पे ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट एंजाइम की जरूरत पड़ती है, ठीक है। अगर फॉस्फोफ्रक्टोकाइनेज को एक्टिवेट करना है तो एएमपी की और इन सब की जरूरत पड़ती है, ठीक है। और अगर रोकना है तो एटीपी की, लो पीएच की और सिट्रेट की जरूरत पड़ती है। वहीं अगर पायरुवेट काइनेज की बात की जाए, अगर इसको चलते रहना है तो एएमपी की जरूरत पड़ती है, फ्रक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट की जरूरत पड़ती है। और अगर इसे रोकना है तो एटीपी की, एलानिन जो कि अमीनो एसिड है, एसिटाइल कोएंजाइम, एसिटाइल कोएंजाइम जो पायरुवेट से बनता है, मसल और लीवर में ये सब रुकता है। तो बेसिकली आपको इनहिबिटर और एक्टिवेटर समझ में आ गए होंगे, ठीक है। ये यहाँ पे एक्टिवेटर्स थे और ये यहाँ पे इनहिबिटर्स थे। रोक एक्टिवेट करने के लिए इनकी ज़रूरत और इनहिबिट करने के लिए इनकी ज़रूरत, इस तरीके से रेगुलेशन होता है। regulation of Glycolysis दो तरीके से हो सकता है। एलोस्टेरिक रेगुलेशन क्या होता है, यहाँ पे आप देखेंगे तो फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट क्या करता है, ग्लूकोज ग्लूकोकाइनेज को रोकता है, माइनस दिया हुआ है तो मतलब रोकने का काम कर रहा है, और जब प्लस देगा that means उसको एक्टिवेट करना है। ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट हेक्सोकाइनोज को रोकने का काम करता है। उसी तरीके से अगर एडीपी, एएमपी और फ्रक्टोज टू सिक्स बिसफॉस्फेट आएगा तो ये एक्टिवेटेड रहेगा। एटीपी सिट्रेट इनको रोकने का काम करता है। उसी तरीके से फ्रक्टोज वन सिक्स बिसफॉस्फेट इसको एक्टिवेट करेगा और यहाँ पे अगर acetyl coenzyme A, ATP, alanine ये सब आ जाएगा तो इनको रोकेगा, ठीक है। पायरुवेट भी बन सकता है, लैक्टेट भी बन सकता है, या इथेनॉल और कार्बन डाइऑक्साइड भी बन सकता है, डिपेंड करता है सेल किस तरीके का है, ठीक है। लैक्टेट वर्टिब्रेट में बनता है और इथेनॉल और कार्बन डाइऑक्साइड आपके अल्कोहलिक फर्मेंटेशन होता है जब माइक्रो ऑर्गेनिज्म रहते हैं। तो होपफुली इतने प्रोसेस आपको पढ़े होंगे, पत, आपको पता चल गए होंगे। कुछ हार्मोनल रेगुलेशन भी होते हैं, जैसे कि इंसुलिन जो है ग्लूकोज से ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट बनने के लिए आप सबको पता होगा इंसुलिन और ग्लूकागॉन ये दोनों क्या हैं, आपकी बॉडी में एक ऑर्गेनल पाया जाता है पैनक्रियास। पैनक्रियास दो, दो तरीके, एक क्या होता है मिक्स ग्लैंड होता है जिसमें एंडोक्राइन एक्सोक्राइन दोनों तरीके के ग्लैंड पाए जाते हैं। तो इसका जो एंडोक्राइन ग्लैंड होता है वो क्या करता है, इंसुलिन और ग्लूकागॉन नाम के दो हार्मोन सिक्रेट करता है। तो अगर इंसुलिन की प्रेजेंस है तो वो ग्लूकोज को आगे फॉरवर्ड होने देगा, आगे बढ़ने देगा, ग्लूकागॉन इनको रोकने का काम करता है जब जरूरत नहीं होती है, ठीक है। उसी उसी पे सेकंड लेवल पे मतलब बेसिकली ये काम यहाँ पे इस तरीके से होता है, इंसुलिन बढ़ने का काम करेगा, ग्लूकागॉन रोकने का काम करेगा। तो ये हो गया एलोस्टेरिक रेगुलेशन, जब जब स्ट्रक्चर में चेंज हो रहा है। एलोस्टेरिक का मतलब होता है जब उनके स्ट्रक्चर में, दैट मीन्स एटीपी है तो ये काम कर रहा है, एडीपी है तो ये काम कर रहा है, लेकिन अगर एटीपी मतलब डाईफॉस्फेट है, एडिनोसिन डाईफॉस्फेट है तो काम कर रहा है, और एटीपी यानी एडिनोसिन ट्राईफॉस्फेट, तीसरा फॉस्फेट लगेगा तो जरूर से इसके स्ट्रक्चर में चेंज आएगा, और ये चेंज जब आ रहा है तो ये काम नहीं कर रहा है। तो यही बात एलोस्टेरिक का मतलब होता है, जब इसके स्ट्रक्चर में चेंज आएगा तब ये किस तरीके से रोकता है और हार्मोन के लेवल पे किस तरीके से रोकता है, ठीक है। तो इतनी बातें आप होपफुली रेगुलेशन की समझ में आ गई होंगी। एंजाइम रेगुलेशन क्या होता है, हेक्सोकाइनोज ग्लूकोकाइनोज पाया जाता है, ठीक है। इसका काम क्या है, फर्स्ट स्टेप का Glycolysis करता है और उसको ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट में कन्वर्ट करता है। इसको इनहिबिट किया जाता है बाय इट्स प्रोडक्ट जो कि ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट होता है। इसको इसके प्रोडक्ट के द्वारा ही इनहिबिट किया जाता है, जैसा कि आपने यहाँ पे देखा, ठीक है। ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट क्या कर रहा है, हेक्सोकाइनेज को इनहिबिट कर रहा है और फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट ग्लूकोकाइनेज को इनहिबिट कर रहा है, ठीक है। यही बात यहाँ पे बोली गई है। फॉस्फो, फॉस्फोफ्रक्टोकाइनेज वन आप सबको पता है, ये क्या करता है, Glycolysis में फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट को फॉस्फोराइलेट करके फ्रक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट बनाता है, ठीक है, जिसका एक्टिवेशन एएमपी के द्वारा होता है, ठीक है। एंड फ्रक्टोज जो टू सिक्स बिस फॉस्फेट होता है ये एक्टिवेटर होता है और ये इनहिबिट किया जाता है एटीपी और सिट्रेट के द्वारा। यही बात मैंने ऊपर आपको बताई है यहाँ पे, ठीक है, कि इसका इनहिबिशन एटीपी एंड सिट्रेट के द्वारा होता है, जो कि फॉस्फोफ्रक्टोकाइनेज को इनहिबिट करके किया जाता है। पायरुवेट काइनेजेस, फॉस्फोइनॉल पायरुवेट को क्या करते हैं, ये स्टेप फॉस्फोइनॉल पायरुवेट को पायरुवेट में कन्वर्ट करता है। फाइनल स्टेप होता है Glycolysis का, एक्टिवेट होता है किसके द्वारा, फ्रक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट को, और इनहिबिट किसके द्वारा किया जाता है, एटीपी और एनालिन के, एलानिन के द्वारा, जो कि एक अमीनो एसिड है, एक सिग्नली मॉलिक्यूल है जो कि इंडिकेट करता है सफिशिएंट सेलुलर एनर्जी और अमीनो एसिड अवेलेबिलिटी, कि अगर सफिशिएंट है सारी चीज़ें तो उसको रोक दिया जाए, क्या जरूरत है एक्सेस बनने की, ठीक।
Regulation by hormone and signalling. अब हार्मोन में इंसुलिन आप सब जानते ही हैं, Glycolysis को स्टिमुलेट करता है, ठीक है, रिस्पॉन्स करेगा हाई ब्लड ग्लूकोज लेवल को एक्टिवेट करके फॉस्फोफ्रक्टोकाइनेज को और पायरुवेट काइनेज को, जिसकी वजह से ग्लूकोज का अपटेक और मेटाबॉलिज्म चलता रहता है, जैसा कि मैंने आपको अभी डायग्राम में यहाँ पे दिखाया। इस वाले डायग्राम में मैंने आपको दिखाया कि ग्लूकोज क्या कर रहा है, ग्लूकोज इंसुलिन सबको प्रमोट करने का काम कर रहा है हर स्टेप पे, ठीक। वहीं अगर हम ग्लूकागॉन की बात करें या और ईपीनेफ्रिन, ग्लूकागॉन और ईपीनेफ्रिन क्या होते हैं, एक्टिवेट करते हैं ग्लाइकोजन का ब्रेकडाउन, ग्लाइकोजन को तोड़ने का काम करते हैं और ग्लूकोनियोजेनेसिस परफॉर्म करते हैं, ठीक है। जब ग्लाइकोजन का ब्रेकडाउन होगा, ग्लूकोनियोजेनेसिस होगी, तो यहाँ पे क्या होगा, ये इनहिबिट करते हैं Glycolysis को ताकि हमारे ब्लड में ग्लूकोज का लेवल बढ़ ना जाए, ठीक है, in respond to low blood glucose और स्ट्रेस, ठीक है, thereby inhibiting glycolysis to raise blood glucose level. ये इनहिबिट करेंगे Glycolysis का, तो वहाँ पे ग्लूकोज का यूज होता है, ठीक है। ग्लूकोज जब आपकी बॉडी में लो है, बेसिकली यहाँ पे ये कह रहा, कहा जा रहा है कि जब लो आपके बॉडी में ग्लूकोज है, कम है, तो उस वहाँ पे क्या ज़रूरत है, वहाँ पे ज़रूरत है कि ग्लूकोज के लेवल को बढ़ाया जाए। तो वहाँ पे क्या होगा, जो हमारी बॉडी में पहले से स्टोर ग्लूकोज है उसको तोड़ के ग्लाइकोज ग्लूकोनियोजेनेसिस करा के ग्लाइको ग्लूकोज का लेवल बढ़ाया जाएगा। इंसुलिन का, इंसुलिन जो कि किसका काम है, ये काम क्या कर, कौन करता है, ये काम करता है ग्लूकागोन। ये क्या करेगा, Glycolysis, यानी जो Glycolysis का प्रोसेस है, ग्लूकोज को तोड़ने का काम, उसको रोक देगा और ग्लाइकोजन का ब्रेकडाउन बढ़ाएगा, क्योंकि ग्लाइकोजन जो है कई सारे ग्लूकोज मॉलिक्यूल से मिलकर बना है। जब इसका ये बढ़ेगा तो कई सारे ग्लूकोज मॉलिक्यूल आपको मिल जाएंगे और जिसका लो ब्लड ग्लूकोज लेवल है वो बढ़ जाएगा। बेसिकली ये काम करता है। यही सेम प्रोसेस आपके क्या होती है, डायबिटीज़ वाले में होती है, ठीक है। डायबिटीज़ में ग्लूकोज और सॉरी इंसुलिन और ग्लूकागॉन का यही काम होता है, ठीक है। होपफुली आपको समझ में आ गया होगा। एएमपी एक्टिवेटेड प्रोटीन काइनेजेस होते हैं, सेलुलर एनर्जी सेंसर होते हैं, जो कि लो एटीपी लेवल पे क्या करते हैं, होते हैं, एक्टिवेट होते हैं, ठीक। और एएमपी के जो इनहिबिटर होते हैं, यानी कि एक्टिवेटेड प्रोटीन काइनेज इनहिबिटर जो होते हैं, ये एनाबॉलिक प्रोसेस जैसे कि फैटी एसिड सिंथेसिस एक्टिवेट करते हैं, कैटाबॉलिक पाथवेज जैसे कि glycolysis to restore cellular energy balance, ठीक है, इसलिए ये यूज होते हैं। फीडबैक और फीड फॉरवर्ड कुछ रेगुलेटर्स होते हैं, जैसे फीडबैक इनहिबिशन की बात की जाए, Glycolysis को एटीपी एंड सिट्रेट इनहिबिट करते हैं, ठीक है। रेगुलेटरी एंजाइम इनहिबिट करते हैं पीके पीएफकेएन को और पायरुवेट काइनेज को रोकते हैं, जो इनहिबिटरी होते हैं वो इनहिबिशन का काम करेंगे और अननेसेसरी ग्लूकोज के मेटाबॉलिज्म को नहीं होने देंगे जिसकी ज़रूरत अभी नहीं है बेसिकली। और फॉरवर्ड एक्टिवेशन क्या होता है, ये इंटरमीडिएट मॉलिक्यूल होते हैं Glycolysis के, जैसे फ्रक्टोज टू सिक्स बिसफॉस्फेट, ये एक्टिवेट करेंगे एंजाइम को और रैपिड रिस्पॉन्स जैसा जरूरत है एटीपी को जितनी बनने की जरूरत है उसको बनने देंगे। ट्रांसक्रिप्शनल रेगुलेशन कुछ जी, कुछ जीन लेवल पे होते हैं, जैसे हार्मोन और सेलुलर सिग्नल जो होते हैं, ये एक्सप्रेशन ऑफ ग्लाइकोलिटिक एंजाइम को बढ़ाते हैं, अल्टर करते हैं उनकी कैपेसिटी को ताकि मेटाबॉलिक कंडीशन अच्छे से चल सके। तो इसका बेसिकली कंक्लूजन क्या आया रेगुलेशन का? regulation of Glycolysis क्या है? कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है जिसमें मल्टीपल लेवल्स होते हैं कंट्रोल करने के, जिसमें एंजाइम एक्टिविटी मॉड्यूलेशन होता है, हार्मोनल होता है, ट्रांसक्रिप्शनल रेगुलेशन होता है। और ये इस क्यों किया जाता है? इस चीज़ को इंश्योर करने के लिए कि सेल जो है एडजस्ट करे अपनी एनर्जी मेटाबॉलिज्म में response to varying energy demand, जैसी ज़रूरत है उसके हिसाब से आपका क्या हो, एनर्जी बने, न्यूट्रिएंट की अवेलेबिलिटी बनी रहे ताकि सेलुलर होम्योस्टेसिस और फंक्शनलिटी मेंटेन रहे। मतलब सेल एक होम्योस्टेसिस में रहे, ना ही कोई चीज़ बहुत ज़्यादा हो ना ही कोई चीज़ बहुत कम हो। ठीक है, जैसे खाने में अगर नमक बहुत ज़्यादा हो जाए तो भी नहीं अच्छा लगता, कम हो जाए तो भी नहीं। That is the process where it is occur here कि यहाँ पे क्या है कि आपको होम्योस्टेसिस बना के रखना है, फंक्शनलिटी बना के रखनी है, जिसके लिए रेगुलेशन होता है। ठीक है, अब हम एक pathway पढ़ेंगे kreb cycle से पहले। आपको लगेगा कि सारे टीचर kreb cycle पढ़ा रहे हैं, मैम आप क्यों दूसरा pathway पढ़ा रही हैं? क्योंकि वो पढ़ना जरूरी है। वो भी क्या है, सेम प्रोसेस है Glycolysis की तरह, जिसका कि नाम है pentose phosphate pathway. हम इसको kreb cycle से पढ़ ले पहले क्यों पढ़ रहे हैं? जैसे आपने kreb cycle में पढ़ा था कि kreb cycle क्या है, ये ऑक्सीडेशन वाला pathway है। ठीक है, ऑक्सीडेशन हो रहा है ग्लूकोज का, इसमें भी ग्लूकोज का ऑक्सीडेशन ही होता है। ये उसका एक अल्टरनेटिव pathway है। अगर मान लीजिए Glycolysis नहीं हो रहा है, आपका फर्मेंटेशन नहीं हो रहा है, तो ये एक pathway चलता है जहां पर इसकी ज़रूरत होती है। इस pathway को हम pentose phosphate pathway कहते हैं। pentose phosphate pathway क्यों कहते हैं? क्योंकि इसमें हमको जो अल्टीमेट प्रोजेक्ट सॉरी प्रोडक्ट मिलता मिलता है वो फाइव कार्बन का होता है, फॉस्फेट होता है, इसी वजह से pentose phosphate pathway कहते हैं। ठीक है, इसको हम पढ़ेंगे। थोड़ा सा हम पहले ऑक्सीडेशन और रिडक्शन जान लेते हैं क्या होता है। अगर एक सिंपल लाइन में बताऊँ, हर जगह ऑक्सीडेशन आ रहा है, ऑक्सीडेशन आ रहा है, तो अगर मैं एक सिंपल लाइन में बताऊं तो ऑक्सीडेशन का मतलब होता है एडिशन ऑफ ऑक्सीजन। कोई चीज बन रही है जिसमें ऑक्सीजन ऐड हो रहा है तो इस प्रोसेस को कहेंगे ऑक्सीडेशन। और अगर कोई प्रोडक्ट बन रहा है और लॉस हो रहा है ऑक्सीजन का, तो उसको कहेंगे हम रिडक्शन। फॉर एग्जाम्पल, इसके कई सारे और एग्जाम्पल हैं, कई सारे और चीज़ें हैं इसमें, बट हम एक एग्जाम्पल समझते हैं। जैसे ग्लूकोज का ऑक्सीडेशन हो रहा है और कार्बन डाइऑक्साइड बन रहा है, तो पहले आप देखेंगे यहाँ पे ऑक्सीजन केवल सिक्स थे, ओ सिक्स का मतलब क्या है, ऑक्सीजन सिक्स थे।
और जब यही ऑक्सीजन टूट के क्या बन रहा है, जब इसका ऑक्सीडेशन हो रहा है तो कार्बन डाइऑक्साइड बना रहा है, और अब यहाँ सिक्स टू जा ट्वेल्व, नंबर ऑफ ऑक्सीजन कितना हो गया ट्वेल्व। तो यहाँ पे ऑक्सीडेशन आप कैसे पता लगाएंगे रिएक्शन में देख के, जहाँ पे ऑक्सीजन की नंबर्स ज़्यादा होंगे वहाँ क्या हुआ है, ऑक्सीडेशन हुआ है। तो यहाँ पे क्वेश्चन भी पूछा जाता है पीवाईक्यू में कि जो ग्लूकोज है वो ऑक्स-, मतलब ऑक्सीडाइज होके क्या बनाता है, तो वो क्या बनाता है, कार्बन डाइऑक्साइड बनाता है। और ऑक्सीडेशन किसका होता है, ग्लूकोज का होता है, ठीक है। इस रिएक्शन में ऑक्सीडेशन किसका हो रहा है, ग्लूकोज का हो रहा है, और वो क्या बना रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड। अब यहीं अगर आप रिडक्शन की बात करें तो वहां पे ऑक्सीजन की कमी होगी। कैसे, पहले यहाँ पे आप देखेंगे कि सिक्स सी ओ टू का क्या हुआ, ऑक्सीडेशन हुआ और रिडक्शन हुआ, और यहाँ पे सिक्स एच टू ओ बना, ठीक। पहले यहाँ नंबर ऑफ कार्बन ऑक्सीजन ट्वेल्व थे, सिक्स टू जा ट्वेल्व, सिक्स टू जा ट्वेल्व ही होता है ना, तो ट्वेल्व ऑक्सीजन थे। लेकिन जब इसका रिडक्शन हुआ तो रिड्यूस हो गया, इसमें से ऑक्सीजन कम हो गया और वहां पे सिक्स ऑक्सीजन बना, ठीक है। तो रिडक्शन किसका हुआ, ऑक्सीजन का हुआ, और यहाँ पे इसकी वजह से क्या बना, वाटर मॉलिक्यूल बना। तो होपफुली ये प्रोसेस समझ में आ गया होगा। अब ऑक्सीडेशन और रिडक्शन में कुछ चीजें और समझ में आएंगी। ऑक्सीडेशन में क्या होता है, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है, loss of carbon hydrogen bond होता है, और इसमें सी ओ बॉन्ड बनता है या C E C N C C L bond बनता है। और अगर रिडक्शन की बात करें तो इसमें ऑक्सीजन का लॉस होगा, इलेक्ट्रॉन का गेन होगा, फॉर्मेशन ऑफ सी एच बॉन्ड होगा, लॉस ऑफ सी ओ बॉन्ड होगा, ठीक, या उसके इक्विवेलेंट बॉन्ड जो होंगी उनका। तो आप देख सकते हैं, ठीक है, यहाँ पे एक, एक, अ, बताया गया है रिएक्शन। तो जहाँ पे आपका क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है, वहां पे क्या हो रहा है, प्लस आ जा रहा है। तो आप सबको पता है प्लस साइन का मतलब होता है, केमिस्ट्री बेसिक आपने जानते होंगे, आप ट्वेल्थ तक पढ़े होंगे, कि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन की कमी है, तो क्या हुआ, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन हुआ, ठीक है। जब ऑक्सीडेशन हुआ तो यहाँ पे सी ओ बॉन्ड बनता आपको दिख रहा होगा, ठीक है, ठीक, सी ओ बॉन्ड बनता दिख रहा होगा। और यहीं अगर मैं रिडक्शन की बात करूं, कलर चेंज कर देती हूँ मैं, रिडक्शन की बात करूं तो यहाँ पे गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन हुआ, ठीक है, रिडक्शन में गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन हुआ। यहाँ पे क्या हुआ कि सी ओ बॉन्ड और सी एच बॉन्ड का लैक है, ठीक है। तो होपफुली आपको ऑक्सीडेशन रिडक्शन समझ में आ गया होगा, क्योंकि हर जगह वही चीज आपको यूज होनी है, तो क्यों ये बार बार यूज हो रहा है, ऑक्सीडेशन रिडक्शन आपको समझ में आना चाहिए। अब हम पढ़ेंगे ट्रिपल पी पाथवे। इसको कई नामों से जाना जाता है, किसी भी नाम से आपके एग्जाम में, में पूछ सकता है। pentose phosphate pathway तो जानते हैं, फॉस्फोग्लूकोनेट pathway, हेक्सोज मोनोफॉस्फेट शंट और वारबर्ग डिकेंस पाथवे। ये तो साइंटिस्ट डिस्कवरर जो थे उनके नाम पे है।
बाकी नामों को भी हम जानेंगे कि क्यों पढ़ा है। लोकेशन कहाँ होती है, जैसे आपने Glycolysis पढ़ा तो कहाँ हो रहा था, साइटोसॉल में हो रहा था, ठीक है। फिर आपने एरोबिक साइकिल पढ़ी तो पायरुवेट का ऑक्सीडेशन माइटोकॉन्ड्रिया में हो रहा था, लेकिन बाकी जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म थे और उनका साइटोसॉल में हो रहा था। उसी तरीके से इसकी भी लोकेशन साइटोसॉल में। आप सोच रहे होंगे मैम बार बार आप लोकेशन पे क्यों ध्यान दे रही हैं, क्योंकि लोकेशन से क्वेश्चन पूछता है और लोकेशन इज मैंडेटरी। अगर आप किसी का घर नहीं जानेंगे तो उस तक पहुंचेंगे कैसे, ठीक। तो लोकेशन की बात हो गई कि ये साइटोसॉल में होता है एनिमल सेल में, और प्लास्टिड में होता है प्लांट सेल में। हम्म, तो ये pathway जो है अल्टरनेटिव pathway है ग्लूकोज ऑक्सीडेशन का। ग्लूकोज का भी ऑक्सीडेशन यहाँ भी हो रहा है, अभी आप देखेंगे, लेकिन इसका अल्टरनेटिव pathway आप सबको पता है कि ग्लूकोज का क्या होता है, Glycolysis होता है, ये थोड़ा धुंधला है, बगल वाला आपको समझ में आएगा। सिट्रिक एसिड साइकिल में जाता है इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट। अगर ये glucose six phosphate citric acid cycle में नहीं गए तो ये जाता है pentose phosphate pathway में। तो अल्टरनेटिव हुआ ना, अगर ये प्रोसेस नहीं हो रही है तो यहाँ पे क्या हो रहा है, pentose phosphate pathway में जा रहा है। सेम प्रोसेस ग्लाइको यहाँ पे भी है, ग्लाइकोजन से क्या बना आपका ग्लूकोज वन सिक्स फॉस्फेट और ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट, या तो ये Glycolysis में चला जाएगा, पायरुवेट या लैक्टेट वाले में चला जाएगा, ठीक है, या मसल और ब्रेन में होता है। अगर लीवर की बात की तो ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट क्या करता है, ब्लड, और यहाँ ये pentose phosphate pathway वाला है, ठीक है। इसमें क्या हो रहा है, राइबोज और एनएडीपीएच बन रहा है। एक बात और समझ लीजिएगा कि जो आपने अभी तक पढ़ा कि Glycolysis का प्रोसेस हुआ, आपको वहां एक कंपाउंड बनता दिख रहा होगा जिसको हम क्या कह रहे थे, एनएडीएच। लेकिन दोनों में अंतर क्या है, Glycolysis और pentose phosphate pathway में, यहाँ पे आपको एनएडीपीएच बनता दिखेगा। दोनों में क्या डिफरेंस है बेसिकली, यहाँ स्ट्रक्चर में ये यहाँ एक फॉस्फेट ऐड हो गया, इस फॉस्फेट की वजह से इसमें मोर एनर्जी है, मोर एनर्जी। आप सबको पता है कि एटीपी का मैंने बताया था, एटीपी का स्ट्रक्चर होता है, एटीपी का फॉस्फेट टूट टूट कर ही एनर्जी देता है। तो यहाँ पे मोर एनर्जी है और यहाँ पे लेस एनर्जी है कंपैरिजन टू एनएडीपीएच, ठीक है। तो बस दोनों में यही डिफरेंस है कि एनएडीएच जहाँ बनता है वहां पे क्या होता है, लेस एनर्जी होती है कंपैरिजन टू एनएडीपीएच। तो आपके pentose phosphate pathway में एनएडीएच नहीं बनेगा, ये बात आप ध्यान रखिएगा, यहाँ एनएडीपीएच बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली इसका नाम है निकोटिनामाइड एडेनिन डाइफॉस्फेट, ठीक है। तो यहाँ पे ये क्या होगा, एक फॉस्फेट और ऐड हो जाएगा, ठीक। तो होपफुली ये प्रोसेस आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ पे आपको एनएडीएच बनता दिख रहा था एटीपी, यहाँ पे राइबोज और एनएडीपीएच बनेगा, ठीक है। प्रोसेस पढ़ते हैं क्या होता है, ये भी समझा दिया मैंने। इस तरीके का कुछ प्रोसेस होता है, पहले एक प्रोसेस आप देख लीजिए। ये कई तरीके से हो सकता है, ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट से फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट, और ये pathway चला जाए राइबोज फाइव फॉस्फेट बनाने में, ठीक है। या ग्लिसरल्डिहाइड से भी राइबोज फाइव फॉस्फेट बन सकता है। मोड अगर दूसरे की आप बात करें तो यहाँ ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट से डायरेक्ट राइबोज फाइव फॉस्फेट बन सकता है, ठीक है। ये जो प्रोसेस है दो स्टेप में होता है, ऑक्सीडेट, ऑक्सीडेशन रिडक्शन और नॉन ऑक्सीडेटिव रिएक्शन, ठीक है। तो जो इसका ऑक्सीडेटिव फेज होता है आप यहाँ देखेंगे, यहाँ पे ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट से N A D P plus से N A D P H plus H plus बनेगा, सिक्स फॉस्फोग्लूकोनेट बनेगा, इसीलिए इसको ग्लूकोनो, ग्लूकोनेट pathway कहते हैं, क्योंकि इसका जो फर्स्ट प्रोडक्ट बनता है वो बनता है six phosphogluconate, that's why it is known as, uh, gluconate pathway, ठीक है। अब यहाँ एन ए डी पी प्लस से N A D P H plus H plus बनेगा, उसके बाद इसका अल्टीमेट प्रोडक्ट जिसकी वजह से इसको pentose phosphate pathway कहना है, राइबुलो-, राइबुलोज फाइव फॉस्फेट बनेगा, ठीक है, जो कि फाइव कार्बन का इस तरीके से प्रोडक्ट होता है, इसी वजह से इसका नाम ये है, ठीक है। और फिर राइबोज फाइव फॉस्फेट से आपको क्या मिलेगा, फॉस्फोराइबोसिल पायरोफॉस्फेट, जो कि प्यूरिन के मेटाबॉलिज्म में, प्यूरिन के मेटाबॉलिज्म, प्यूरिन प्रीमिडिन बेसिकली क्या, न्यूक्लियोटाइड्स, जिससे डीएनए और आरएनए बनता है, इनके मेटाबॉलिज्म में इसका यूज कर लिया जाएगा और, अ, अमीनो एसिड के मेटाबॉलिज्म में ये यूज हो जाएंगे। ये जो पहला बना, ठीक है। और इसका नॉन ऑक्सीडेटिव फेज क्या होता है कि ये जो राइबुलोज फाइव फॉस्फेट है ना, इसके में कुछ एंजाइम लगेंगे जैसे ट्रांसकीटोलेज, ट्रांस एल्डोलेज, फिर से ये क्या बना देगा, ये product can interact with glycolysis और ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट बना देगा। तो होपफुली ये प्रोसेस आपको समझ में आ गया होगा। एक एग्जांपल मैं आप, आपको और दिखा दूं जिसका एरोबिक पार्ट और एनारोबिक पार्ट है। तो एरोबिक पार्ट या जिसका जो इसका ऑक्सीडेटिव फेज है, ठीक है, ऑक्सीडेटिव फेज है जो कि एरोबिक है, जहाँ पे ऑक्सीजन प्रेजेंट है तभी तो ऑक्सीजन होगा। किसी चीज का ऑक्सीडेशन तभी होगा जब वहाँ पे ऑक्सीजन प्रेजेंट रहेगा, ठीक है, क्योंकि ऑक्सीडेशन में क्या हो रहा है, गेन ऑफ ऑक्सीजन हो रहा है, ऑक्सीजन ऐड हो रहा है, सिक्स से ट्वेल्व बन रहा है। और रिडक्शन में क्या हो रहा है, वहाँ ऑक्सीजन कम हो रहा है, ठीक, तो बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन चाहिए, तो वो नॉन ऑक्सीडेटिव फेज है। बेसिकली आपको ऑक्सीडेटिव और नॉन ऑक्सीडेटिव का मतलब समझ में आ गया होगा। तो ये जो प्रोसेस है ये वाला, ठीक है, इसमें बेसिकली क्या हो रहा है कि ग्लूकोज से हेक्सोकाइनेज आप सबको पता है ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट, और फिर यहाँ ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट से एन ए डी पी एच बनेगा और N A D P plus का यूज होके एन ए डी पी एच बनेगा ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट डिहाइड्रोजिनेज के प्रेजेंस में, और यहाँ पे बनेगा सिक्स फॉस्फो ग्लूकोने ग्लूको ग्लूकोनोलैक्टोन, ठीक है। फिर यहाँ पे, अ, एच टू ओ निकलेगा और ग्लूको, ग्लूकोनोलैक्टोनोज की मदद से सिक्स फॉस्फोग्लूकोनेट बनेगा, ठीक है। फिर यहाँ पे एक मॉलिक्यूल एन ए डी पी एच बनेगा, सी ओ टू निकलेगा, सिक्स फॉस्फोग्लूकोनेट डिहाइड्रोजिनेज के प्रेजेंट में आपका राइबुलोज फाइव फॉस्फेट बन जाएगा, जिसका फर्दर यूज किसमें होता है, synthesis of DNA and RNA. Basically आप कह सकते हैं nucleic acid, nucleic acid DNA RNA है, उनकी सिंथेसिस में, अमीनो एसिड के सिंथेसिस में इनका यूज हो जाता है। फिर आपका इसी का दूसरा राइबुलोज फाइव फॉस्फेट से दूसरा पार्ट है एनारोबिक, यहाँ ऑक्सीजन की एब्सेंस नहीं होती है, तो यहाँ पे क्या बनेगा, यहाँ जो चीजें बनेंगी उसको हम देखते हैं। आपका राइबुलोज फाइव फॉस्फेट है, आइसोमरेज एंजाइम लगेगा और एपिमरेज। आइसोमरेज एंजाइम जब लगता है तो क्या बनेगा, कन्वर्जन वाली चीजें बनेंगी। जैसे आइसोमरेज मैंने आपको सेकंड स्टेप में बताया था, जब ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट से फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट बन रहा था, तो यहाँ पे राइबोज फाइव, राइबुलोज फाइव फॉस्फेट से राइबोज फाइव फॉस्फेट बन जाएगा। और जब राइबुलोज फाइव फॉस्फेट एपिमरेज लगेगा तो एपिमरेज का मतलब होता है किसी चीज का एपिमर। एपिमर होता है कि आप देखते होंगे ऑक्सीजन, ग्लूकोज का इस तरीके का स्ट्रक्चर आपने पढ़, जरूर पढ़ा होगा मॉलिकुलर में, सी सी, तो इनके किसी ना किसी पोजीशन में क्या होगा, चेंज हो जाएगा, फिफ्थ पोजीशन पे चेंज हो जाएगा, तो इसी वजह से ये क्या बनेगा, जाइलियोज फाइव फॉस्फेट, ठीक है। होपफुली ये इतना चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। अब यहाँ एक एंजाइम लगेगा ट्रांस कीटोलेज, जिसकी वजह से राइबोज फाइव फॉस्फेट से ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट बनेगा, जो कि आपको पता है ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट क्या होता है, ये फिर Glycolysis में चला जाएगा, ठीक है, इसको छोड़ दीजिए, हमको इस वाले प्रोसेस पे ध्यान देना। एनारोबिक पार्ट में क्या होगा, जाइलुलोज फाइव फॉस्फेट से ट्रांसकीटोलेज लगेगा और सीडोहेप्टुलोज फाइव सेवन फॉस्फेट बनेगा। यहाँ पे फिर ट्रांस एल्डोलेज एंजाइम लगेगा, जिसकी वजह से एरिथ्रोज फोर फॉस्फेट बनेगा, ठीक है, और अल्टीमेटली ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट बनेगा और Glycolysis में चला जाएगा। सेम प्रोसेस यहाँ भी हो रहा है कि क्या हो रहा है, जाइल, यहाँ पे एरिथ्रोज या जाइलुलोज फाइव फॉस्फेट रहेगा, ट्रांसकीटोलेज लगेगा, फिर फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट बनेगा और Glycolysis का प्रोसेस। तो इसका ये आपको नॉन ऑक्सीडेटिव फेज या एनारोबिक फेज समझ में आ गया होगा। नॉन ऑक्सीडेटिव क्यों कहते हैं, क्योंकि ऑक्सीजन नहीं रहता है। एरोबिक क्यों कहते हैं, ऑक्सीडेटिव क्यों कहते हैं, क्योंकि ऑक्सीजन प्रेजेंस रहता है। इतनी प्रोसेस आपको समझ में आ गई होगी। हम इसको थोड़ा सा देख लेते हैं, यही बातें यहाँ पे लिखी गई हैं ना, मैं बताऊं तो आपको प्रॉब्लम होने लगेगी। प्रोडक्शन ऑफ एनएडीपीएच होता है, एनएडीपीएच मैंने बताया। प्राइमरी फंक्शन आप ट्रिपल पी का क्या है, एनएडीपीएच का प्रोडक्शन करना। इसका काम ही है कि एनएडीपीएच प्रोड्यूस हो, इसलिए ये प्रोसेस चलता है। Which is reducing agent crucial for biosynthetic reaction, बहुत जरूरी है कुछ बायोसिंथेसिस रिएक्शन के लिए, जैसे फैटी एसिड के बनने के लिए, कोलेस्ट्रॉल के बनने के लिए, ठीक है। हमारी बॉडी में कोलेस्ट्रॉल की क्या जरूरत है, फैटी एसिड की क्या जरूरत है, उन सब के लिए ये प्रोसेस होना जरूरी है। और ये मेंटेन करता है cellular antioxidant glutathione and its reduced form. Cellular antioxidant एक होता है ग्लूटा, ग्लूटाथायोन, जिसको आप बस जान लीजिए, उसको भी मेंटेन करके रखता है। राइबोज फाइव फॉस्फेट का प्रोडक्शन होता है, इसका क्या काम है, राइबोज फाइव फॉस्फेट क्या होता है? प्रिकर्सर, यानी कि एक ऐसा मॉलिक्यूल है जिसके द्वारा डीएनए, आरएनए, एटीपी, जीटीपी बनेगा। सोच लीजिए, अगर राइबोज फाइव फॉस्फेट ना हो तो डीएनए, आरएनए, जीटीपी ये सब कैसे बनेगा? क्योंकि उस, इसको बनने के लिए राइबोज फाइव फॉस्फेट का होना जरूरी है, उनका प्रिकर्सर मॉलिक्यूल। जैसे Glycolysis के होने के लिए ग्लूकोज का होना जरूरी है, ठीक है। गै-, गैस अगर नहीं रहेगी तो आप खाना कैसे पकाएंगे, वो एक प्रिकर्सर एलिमेंट है खाना पकने का। उसी तरीके से यहाँ पे, ठीक है। तो ये particularly important in rapidly dividing cells such as in the synthesis of DNA during cell division, यहाँ पे भी इसकी जरूरत है। डिटॉक्सिफिकेशन ऑफ ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस, अब ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस क्या होता है, जैसे डिटॉक्सिफाई करता है रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीसीज को, आरओएस कुछ ऐसे स्पीसीज हैं जो पाए जाते हैं, by generating NADPH which is caused by glutathione reductase to maintain reduced glutathione. ये क्या होते हैं, जनरेट करते हैं एटीपी को, जो कि क्या करते हैं, किसके द्वारा यूज किए जाते हैं, ग्लूटाथायोन रिडक्टेज को, जो कि ग्लूटाथायोन की प्रेजेंस को मेंटेन करते हैं, और ये क्रूशियल रोल प्ले करते हैं प्रोटेक्ट करने को सेल में। ये जो आरओएस है ना, इसमें basically H two O two hydrogen peroxide आता है। अगर ये एच टू ओ टू हमारी सेल में ऐसे के ऐसे पड़ा रह जाए तो हमारे सेल को रप्चर कर देगा। इस सेल को किसमें, एच टू ओ प्लस ऑक्सीजन में ये क्या करते हैं, तोड़ने का काम बेसिकली करते हैं, यही इनका काम है, ठीक, मैंने बता दिया। ट्रिपल पी pathway एक अल्टरनेटिव pathway है ग्लूकोज के यूज का, मैंने बता दिया क्या क्या चीजें बनती हैं इससे। एनएडीपीएच का प्रोडक्शन होता है, राइबो, राइबोज फाइव फॉस्फेट का प्रोडक्शन होता है, और ग्लूटाथायोन रिडक्टेज को ये मेंटेन करके रखते हैं, जिस उसका काम क्या है, टॉक्सिसिटी से बचाने के लिए, ठीक। ये एनारोबिक, एरोबिक और एनारोबिक पार्ट से मिलकर बना होता है, ये भी मैंने आपको बता दिया। फॉर दिस रीजन जो ट्रिपल पी है एक्ट करता है ऐसा और cycle both at the same time, तो ये pathway की तरह और एक साइकिल की तरह एक्ट करता है, क्योंकि बेसिकली जाके Glycolysis में मिल जा रहा है बार बार, ठीक है, जैसा कि मैंने आपको डायग्राम में दिखाया। इसका एरोबिक पार्ट है, जैसा कि मैंने आपको डायग्राम में दिखाया, वो क्या करता है, ribulose five phosphate C O two और N A D P H nicotinamide adenine dinucleotide phosphate बनाता है, ठीक है। और वन मॉलिक्यूल ऑफ राइबुलोज फॉस्फेट जो है वो क्या करता है, two molecule of N A D P H produce करता है, ठीक है, वन मॉलिक्यूल ऑफ ग्लूकोज से। तो राइबुलोज फॉस्फेट का एक मॉलिक्यूल दो मॉलिक्यूल एनएडीपीएच बनाता है, ठीक है, दो मॉलिक्यूल और एक ग्लूकोज का यूज करता है। सब्सिक्वेंटली जो होता है, following anaerobic transformation of ribulose five phosphate delivers no energy but new glucose six phosphate. अगर सब्सिक्वेंटली इनके नॉन मतलब एनारोबिक पार्ट यानी कि नॉन रिडक्टेज पार्ट को देखा जाए तो वहां पे कोई एनर्जी तो नहीं बनती है, लेकिन न्यू ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट का फॉर्मेशन होता है, जो कि मैंने आपको बार बार यहाँ दिखाया है।
यहाँ देखिए ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट का यहाँ पे फॉर्मेशन हो रहा है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, Glycolysis का प्रोसेस हो रहा है, ठीक है। ये लेकिन यहाँ पे क्या होती है, दो मॉलिक्यूल NADPH का बनता है, फर्स्ट सेकंड H2O, इस तरीके से CO2 बनता है, ठीक है। अगर यहाँ मैं आपको दिखा दूँ तो इस तरीके से ये क्या हो रहा है, यहाँ पे बायोसिंथेसिस होगा राइबोस फॉस्फेट, ये नॉन ऑक्सीडेटिव फेज फिर से Glycolysis में चला जाएगा, ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट बनाएगा। तो होपफुली ये प्रोसेस आपको समझ में आया होगा कि रेगुलेशन, अ, ट्रिपल पी pathway की अगर मैं बात करूं तो दो होते हैं, एक ऑक्सीडेटिव फेज, दूसरा क्या होता है रिडक्टिव फेज। ऑक्सीडेटिव फेज में क्या होता है, ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट से राइबुलोज फाइव फॉस्फेट बनता है, NADPH दो मॉलिक्यूल्स, एक मॉलिक्यूल CO2 का प्रोडक्शन होता है। ये जनरेट, अ, जनरेट करता है NADPH को, जो कि प्राइमरी pathway है सेल के प्रोडक्शन में। नॉन ऑक्सीडेटिव फेज में क्या होता है, मैंने आपको बताया, राइबुलोज फाइव फॉस्फेट जो है कन्वर्ट होता है बहुत सारे इंटरमीडिएट में, जैसे कि राइबोज फाइव फॉस्फेट, xylulose five phosphate में, और ये इंटरमीडिएट कैन किस लिए यूज होते हैं, न्यूक्लियोटाइड के सिंथेसिस में, या कन्वर्ट हो जाते हैं बैक ग्लाइकोलिटिक इंटरमीडिएट में, ठीक है, जैसा कि मैंने आपको दिखाया, जो कि बेसिकली ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट बनाने में। इसमें क्या होता है, नॉन ऑक्सीडेटिव फेज में कुछ एंजाइम यूज होते हैं, जैसे कि ट्रांसक्लीटोलेज एंड ट्रांसएल्डोलेज, जो कि रिक्वायर्ड होते हैं इंटर कन्वर्जन के लिए। इंटर कन्वर्जन का मतलब क्या होता है, यहाँ आप देख रहे हैं ये इंटर कन्वर्जन के लिए, इंटर कन्वर्जन के लिए, इंटर कन्वर्जन के लिए, इसका इसमें, इसका इसमें, हम्म, इस इंटर कन्वर्जन के लिए भी ये जरूरी होते हैं, ठीक। और ये जो रिएक्शन है बेसिकली कुछ इस तरीके का आपको दिखेगा कि राइबुलोज फाइव फॉस्फेट आपने लिया, प्लस टू जाइलुलोज फाइव फॉस्फेट, इससे ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट बना, दो फ्रक्टोज बना, फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट बना, ठीक है, कुछ इस तरीके का ये दिखेगा। तो होपफुली ये पूरा प्रोसेस आपको विथ डायग्राम समझ में आ गया होगा कि इसकी जरूरत क्यों पड़ी, ठीक है, NADPH के प्रोडक्शन के लिए। और अगर ये प्रोडक्ट, ये इसका ये साइकिल ना चले तो फिर आपका डीएनए आरएनए ये सब कैसे बनेगा, उसकी सिंथेसिस के लिए ज़रूरी है। इसका non oxidative phase further glycolysis के लिए ज़रूरी है। तो pentose phosphate pathway आपको समझ में आ गया होगा क्या बनता है। अब हम पढ़ेंगे kreb cycle, ठीक है, kreb cycle, ठीक है। तो हमने क्या किया, एरोबिक रेस्पिरेशन से पायरुवेट का फेस्ट फेट डिसाइड किया। इस पायरुवेट से हमने क्या बना लिया, इस पायरुवेट से हमने फिर एसिटाइल कोएंजाइम बना लिया। यही एसिटाइल कोएंजाइम आगे चल के फिर आपके kreb cycle में यूज होगा, ठीक। kreb cycle का नाम किसने दिया था, हैंस क्रेब एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने ये नाम दिया था, इसी वजह से इनको kreb cycle, Hans Krebs cycle कहा जाता है। इनको नोबेल प्राइज भी मिला था 1953 में इसकी डिस्ट्रीब्यू-, इसके कंट्रीब्यूशन के लिए, इसकी डिस्कवरी के लिए। इसको टीसीए साइकिल भी कहा जाता है, ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल, क्योंकि जो इसका पहला कंपाउंड होता है उसमें तीन कार्बोक्सिल ग्रुप मतलब थ्री सी ओ ओ एच पाए जाते हैं, ठीक है, इसलिए इसको टीसीए साइकिल। कोई भी नाम क्यों पड़ा, उस नाम का आपको मतलब पता होना चाहिए, why this name is given to this cycle, okay. तो टीसीए साइकिल क्यों, ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल होता है। सिट्रिक एसिड साइकिल क्यों कहते हैं? क्योंकि पहला कंपाउंड जो बनता है वो सिट्रिक एसिड बनता है। और ये प्रोसेस आपके माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में होती है। This is mitochondria और double membranous mitochondria and this is mitochondrial matrix. Mitochondrial matrix में ये काम चलता है, एरोबिक कंडीशन में होता है, ठीक है। अगर एरोबिक कंडीशन नहीं होगा तो लैक्टेट बनने के बाद, एथेनॉल बनने के बाद खत्म हो जाएगा प्रोसेस, ठीक। kreb cycle, ये है आपका kreb cycle. बेसिकली अगर कहाँ पे होता है तो ये रहा आपका सेल, सेल में माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया के माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स में ये जो है, इस माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स में kreb cycle चलती है। बेसिकली kreb cycle में आपका एसिटाइल कोएंजाइम ए बन जाता है। इस एसिटाइल कोएंजाइम में फर्दर कई सारे प्रोसेस ये आपको माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर दिखाया गया है ताकि आपके दिमाग में एक विजुअलाइजेशन रहे कि ये कहाँ होता है। अगर मैं ये डायग्राम इतने सारे लेती हूँ, इतने सारे क्रिएटिव डायग्राम आपको दिखाती हूँ, तो वो इसलिए ताकि आपके दिमाग में चीज़ें रहें। तो माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स, मैट्रिक्स में ये सारी चीज़ें हो रही हैं, तो माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स में एसिटाइल कोएंजाइम से ये सारी चीज़ें बनेंगी। अब ये कंपाउंड क्या क्या है पहले हम इसको समझते हैं, ठीक है। तो अगर बात की जाए किसकी, एसिटाइल कोएंजाइम की, तो एसिटाइल कोएंजाइम में क्या होता है, ये कुल टोटल आठ स्टेप का प्रोसेस है, एट स्टेप का प्रोसेस है, ठीक है। इस एट स्टेप के प्रोसेस में क्या होता है, ग्लाई ग्लूकोज रहता है, इस ग्लूकोज का Glycolysis होगा, एटीपी का प्रोडक्शन होगा, पायरुवेट बनेगा, पायरुवेट से एसिटाइल कोएंजाइम बनता है। इस एसिटाइल कोएंजाइम से फिर सिट्रेट बनेगा, इसी वजह से इसको सिट्रिक एसिड साइकिल कहते हैं। पहला कंपाउंड इसका जो बनता है वो ऑक्सैलो एसिटेट होता है। जब इसका आप रिएक्शन देखेंगे तो इसमें इस तरीके से three C O O H, three C O O H यानी कार्बोक्सिल ग्रुप तीन बार पाया जाता है। That's why this is known as oxaloacetate pathway, ठीक है। सिट्रेट से क्या होगा, ऑक्सैलोएसिटेट बनेगा, सिट्रेट से फिर आपका आइसोसिट्रेट बनेगा, आइसोसिट्रेट से अल्फा कीटोग्लूट्रेट बनता है, अल्फा कीटोग्लूट्रेट से सक्सीनिल कोएंजाइम बनता है, सक्सीनिल कोएंजाइम से सक्सीनेट, सक्सीनेट से फ्यूमरेट, फ्यूमरेट से मैलेट, मैलेट से ऑक्सैलोएसिटेट, ठीक है। ऐसे ही नहीं बन गया। अब इसके लिए कुछ चीज़ें लग रही हैं, उनको हम देखेंगे। ये एक डायग्राम मैंने और लिया है। ये जो प्रोसेस है ना, इस प्रोसेस को होने के लिए सिट्रेट से आइसोसिट्रेट बनने के लिए एक एंजाइम लगता है, that is पहली बात ऑक्सैलोएसिटेट से सिट्रेट बनने के लिए सिट्रेट सिंथेज लगता है, ठीक है। एसिटाइल कोएंजाइम के प्रोसेस होंगे, कोएंजाइम लगेगा इस तरीके से। इस सिट्रेट सिंथेज से आइसोसिट्रेट बनने के लिए एक एंजाइम लगता है, दैट इज एकोनिटेज, ठीक है। इस एकोनिट आइसोसिट्रेट से फिर अल्फा कीटोग्लूट्रेट बनने के लिए एक एंजाइम लगता है, आइसोसिट्रेट डिहाइड्रोजनेज, और यहाँ पे एन ए डी एच का प्रोडक्शन होता है। और आप एक बात याद रखिएगा, ये जो एसिटाइल कोएंजाइम है ये दो मॉलिक्यूल है, क्योंकि दो मॉलिक्यूल पायरुवेट बनता है एक ग्लूकोज से, तो यहाँ पे सारी प्रोसेस टू टू हो रही है, ठीक है।
तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे और अल्फा कीटोग्लूट्रेट से फिर सक्सिनिल कोएंजाइम बनने के बनने के लिए अल्फा कीटो ग्लूट्रेट डिहाइड्रोजिनेज, यहाँ पे फिर से NADH का प्रोडक्शन हुआ, ठीक। इस सक्सिनिल कोएंजाइम ए से सक्सीनेट बनने के लिए सक्सीनेट, सक्सिनिल कोएंजाइम सिंथेसिस की जरूरत पड़ती है और यहाँ पे क्या होता है, एटीपी का प्रोडक्शन होता है, ठीक। एक एटीपी, दो एटीपी मॉलिक्यूल बनेगा, ठीक। सक्सीनेट से फिर फ्यूमरेट बनने के लिए सक्सीनेट डिहाइड्रोजिनेज और यहाँ पे एफ ए डी एच टू का प्रोडक्शन होता है, याद रखिए। एक एन ए डी एच आइसोसिट्रेट से अल्फा कीटोग्लूट्रेट बनने में, अल्फा कीटोग्लूट्रेट से सक्सिनिल कोएंजाइम बनने में एक N A D H, succinyl coenzyme से सक्सीनेट बनने में एक एटीपी, सॉरी एडीपी का प्रोडक्शन होता है, एटीपी का यूज होता है। सक्सिनिल कोएंजाइम से सक्सीनेट से फ्यूमरेट बनने में एफ ए डी एच का, फिर फ्यूमरेट से मैलेट बनने में फ्यूमरेज एंजाइम की जरूरत पड़ती है और ये फ्यूमरेज एंजाइम वाटर मॉलिक्यूल भी लेता है। उसके बाद मैलेट बनाएगा, मैलेट से ऑक्सैलोएसिटेट बनने में मैलो डिहाइड्रोजिनेज और यहाँ पे एक एन ए डी एच, ठीक है। तो बेसिकली आप देखा जाए तो यहाँ पे एक दो तीन, तीन मॉलिक्यूल N A D H, basically छः मॉलिक्यूल एन ए डी एच, क्योंकि दो molecule of acetyl coenzyme A का यूज हुआ और दो मॉलिक्यूल एफ ए डी एच के बनते हैं, ठीक है। टोटल एट मॉलिक्यूल किसका प्रोडक्शन हुआ, एन ए डी एच और एफ ए डी एच मिला के, ठीक। ये आप क्यों गिन रहे हैं, क्योंकि आगे इसकी जरूरत पड़ने वाली है। अब इनके एंजाइम को याद करने के लिए मैं ट्रिक बता दूं आपको, तो ये कुछ ट्रिक है अगर आपको इनको याद करना है। Can I ask some super fantastic memes on, ठीक है। तो citrate, isocitrate, alpha ketoglutarate, succinyl coenzyme, succinate, आपको इस ये पहला लेटर या जैसे एस यू है तो सक्सीनेट, फैंटास्टिक फ्यूमरेट, मैलेट और ऑक्सैलोएसिटेट, ठीक है। अगर इनके कंपाउंड के नाम याद रखने हैं तो can I keep smiling sweets for money officers, आप citrate, isocitrate, alpha ketoglutarate, succinyl coenzyme, succinate, fumarate, malate, oxaloacetate, इस तरीके से इसको याद कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने आपको पूरा प्रोसेस बताया कि कैसे ये चीज़ें हुई, ठीक है। ये जो प्रोसेस हुआ कैसे हुआ, कैसे एट पूरे स्टेप्स हैं, वो उन एट स्टेप्स में कौन-कौन से एंजाइम लग रहे हैं और कितने molecule of N A D H, N A D H का प्रोडक्शन हुआ, ठीक है। एक चीज़ और बता, थर्ड स्टेप पे एन ए डी एच का प्रोडक्शन, फोर्थ स्टेप पे एन ए डी एच का प्रोडक्शन, ठीक है। और आपके फिफ्थ स्टेप पे क्या होता है, यहाँ पे ये वाले स्टेप पे सक्सीनेट से जब फ्यूमरेट बन रहा है तो यहाँ पे एफ ए डी एच का प्रोडक्शन होता है और यहाँ पे एन ए डी एच का प्रोडक्शन। तो इस तरीके से ये मैं इसलिए आपको काउंट करा रही हूँ कि आगे चल के आपको नंबर ऑफ एटीपी काउंट करने रहेंगे, या किसी किसी क्वेश्चन में पूछ लेता है कि आपके जो, अ, एन ए, अ, कितने एटीपी या कितने एन ए डी एच बनते हैं इस पूरे साइकिल में, एक से आपको दो प्रो-, दो साइकिल चल रही है ना, तो अगर दो से पूछा तो अलग बनेगा, एक से पूछा तो अलग बनेगा। ये सब मैं आपको काउंट कराऊंगी थोड़ा आगे चल के, अभी आप प्रोसेस समझते चलिए। तो ये है स्ट्रक्चरल फॉर्मूला इसका।
बेसिकली क्या क्या चेंजेस होते हैं यहाँ पे बताया गया है। देख रहे हैं इसका जो पहला कार्बन बन रहा है उसमें तीन ऑक्सैलेट ग्रुप रहते हैं, ठीक है, इसी वजह से इसको ऑक्सैलोसिटेट कहा जाता है। ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल कहा जाता है, तीन कार्बोक्सिल ग्रुप हैं, ठीक। तो ये प्रोसेस आपको समझ में आ गया होगा। सिट्रेट से आइसोसिट्रेट में क्या कन्वर्जन होता है, इसके बेसिकली स्ट्रक्चर में ही कन्वर्जन होता है। यहाँ सी एच हो गया, यहाँ सी एच टू है, ठीक है। फिर आगे क्या होगा, यहाँ पे सी डबल बॉन्ड ओ आ जा रहा है, इनके स्ट्रक्चर में ही चेंज हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे एक जीडीपी से एक जीटीपी बन रहा है, एक जीटीपी मॉलिक्यूल बन रहा है, जो भी इक्विवेलेंट किसके होता है, एटीपी के, ठीक। तो ये भी प्रोसेस आपको समझ में आया होगा। फिर एफएडीएच यहाँ बन रहा है। सारी चीज़ें मैंने बताई हैं, ये स्ट्रक्चर भी मैंने आपको दिखा दिया ताकि आपको पता रहे बेसिकली इनके स्ट्रक्चर में ही चेंज होता है, ठीक। अब स्टेप अगर देखें आप, स्टेप फर्स्ट में क्या हो रहा था, कंडेंसेशन हो रहा था एसिटिल कोएंजाइम ए का with four carbon compound oxaloacetate, जिसमें six citrate coenzyme A release हो रहा था, रिएक्शन हो रहा था सिट्रेट सिंथेज की मदद से, ठीक। सेकंड में क्या हो रहा था, सिट्रेट आइसोसिट्रेट में कन्वर्ट हो रहा था एकोनिटेज की मदद से, ठीक। स्टेप थर्ड की मैं बात करूं तो यहाँ पे आइसोसिट्रेट जो है उसमें डिहाइड्रोजनेशन या डिकार्बोक्सिलेशन प्रोसेस हो रहा था और फाइव कार्बन का अल्फा कीटोग्लूट्रेट बन रहा था, फाइव कार्बन का, सिक्स से फाइव कार्बन हो गया, तो क्या हुआ, डीकार्बोक्सिलेशन हुआ, कार्बन निकल गया। डीकार्बोक्सिलेशन का प्रोसेस आपने एक जगह और पढ़ा जब आपने पायरुवेट का बनना देखा था, पायरुवेट से एसिटाइल कोएंजाइम, ठीक है। चीजें लिंक करके पढ़िए, आपको बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा। एक molecular form of CO two is released, ठीक है, एक मॉलिक्यूल सी ओ टू रिलीज हो जाता है, चार से छः से पाँच हो गया। आइसोसिट्रेट डिहाइड्रोजिनेज की मदद से होता है, यहाँ पे एन ए डी एच का प्रोडक्शन होता है, ठीक। स्टेप फोर में क्या हो रहा है, यहाँ अल्फा कीटोग्लूट्रेट से क्या बन रहा है, सक्सिनिल कोएंजाइम हो रहा है, यहाँ भी ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन हो रहा है, फाइव कार्बन से फोर कार्बन का कंपाउंड बन रहा है, ठीक है। ये रिएक्शन भी अल्फा कीटोग्लूट्रेट डिहाइड्रोजिनेज एंजाइम की मदद से होता है और यहाँ पे भी एन ए डी एच का प्रोडक्शन होता है, एक मॉलिक्यूल सी ओ टू निकलता है और एन ए डी एच निकलता है, ठीक है। तो दोनों का प्रोसेस क्या है, ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन के प्रोसेस हैं। स्टेप थ्री एंड फोर, यहाँ फाइव से क्या हो रहा है, यहाँ फाइव कार्बन से फोर कार्बन हो जा, सिक्स कार्बन से फाइव कार्बन, यहाँ फाइव कार्बन से फोर कार्बन, एक एक एन ए, दो दो एन ए डी एच मॉलिक्यूल और एक एक सी ओ टू निकल रहा है, ठीक है। स्टेप फाइव में क्या हो रहा है, सक्सिनिल कोएंजाइम सक्सीनेट का फॉर्मेशन कर रहा है सक्सिनिल कोएंजाइम सिंथेटेज की मदद से, ठीक है। सबस्ट्रेट लेवल फास्फोराइलेशन है क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा है, जी टी, जी डी पी से जी टी पी बन रहा है, ठीक है। डाईफॉस्फेट से ट्राईफॉस्फेट बन रहा है, जहाँ भी इस तरीके का फॉर्मेशन होता है किसी भी रिएक्शन में, ऐसे रिएक्शन सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन कहते हैं, जहाँ एक ही सबस्टांस में फॉस्फेट का ट्रांसफर हो, ठीक है। डाई से ट्राई बन रहा है, that is substrate level phosphorylation. और यहाँ पे क्या हो रहा है, Transfer of its phosphate to ADP forming ATP, ADP का ट्रांसफर हो रहा है एटीपी के फॉर्मेशन के लिए, दैट इज जीटीपी बन रहा है, ठीक। स्टेप सिक्स में क्या होता है, सक्सीनेट जो है जो वो क्या बनाता है, फ्यूमरेट बनाता है सक्सीनेट डिहाइड्रोजिनेज की मदद से, और यहाँ एफएडी से एफएडीएच टू मिलता है। जो आपको एनएडीएच, एफएडीएच ये सब मिल रहा है ना, अल्टीमेटली ये सभी क्या जाके बनाएंगे, एटीपी ही बना रहे हैं, ठीक है। बस ये है कि नंबर वेरी करेगा, जैसे एफ एन ए डी एच कुछ दो तीन एटीपी बनाएगा, अभी मैं आपको बताऊंगी, अभी कंफ्यूज नहीं करना चाहती, और एफ ए डी एच इसी तरीके से अलग एटीपी बनाएगा। स्टेप सेवन की बात करें, यहाँ फ्यूमरेट जो है किसमें मैलेट में कन्वर्ट होता है, एंजाइम फ्यूमरेज की यूज होती है और एक मॉलिक्यूल एच टू ओ लगता है, ठीक। स्टेप एट की बात करें तो यहाँ मैलेट जो है ऑक्सैलोएसिटेट में कन्वर्ट होता है, ठीक है। और यहाँ पे क्या होता है, हाइड्रोजन रिमूव होता है, एन ए डी प्लस जो है एन ए डी एच का फॉर्मेशन करता है और मैलेट डिहाइड्रोजिनेज की मदद से ये प्रोसेस होता है। तो आउटपुट की अगर हम बात करें कि क्या क्या बना kreb cycle में पर एसिटाइल कोएंजाइम, एक एसिटाइल कोएंजाइम से, ठीक है, एक एसिटाइल कोएंजाइम याद रखिएगा, तीन एन ए डी एच मॉलिक्यूल, अगर दो होगा तो छः हो जाएंगे, एक एफ ए डी एच मतलब यहाँ पे दो एफ ए डी एच हो जाएगा अगर दो मॉलिक्यूल लिया जाए, यहाँ पे एक मॉलिक्यूल आपको काउंट करके बताया गया, एक ए टी पी मॉलिक्यूल, ठीक है, तो यहाँ पे अगर लिया जाएगा तो दो ए टी पी और दो कार्बन डाइऑक्साइड, तो कार्बन डाइऑक्साइड की तो मात्रा वही रहेगी। दो स्टेज में, तीसरे स्टेज में, चौथे स्टेज में डीकार्बोक्सिलेशन हो रहा है, वहां सी ओ टू निकल रहा है, मैंने बहुत बार आपको बताया। तो बेसिकली अगर आप एक मॉलिक्यूल ऑफ, अ, वो काउंट करेंगे साइकिल, एक मॉलिक्यूल एसिटाइल कोएंजाइम कर लेंगे जो कि बेसिकली दो बनता है, दो पायरुवेट से दो ही बन रहा है, तो आपको एक मॉलिक्यूल से तीन एन ए डी एच, एक एफ ए डी एच, एक ए टी पी और दो मॉलिक्यूल सी ओ टू मिलेगा। और दो मॉलिक्यूल काउंट करेंगे तो छह एन ए डी एच, दो आपका एफ ए डी एच, दो ए टी पी आपको मिलेगा और दो मॉलिक्यूल्स क्या मिलेगा आपको बेसिकली कार्बन डाइऑक्साइड। इस तरीके से acetyl coenzyme six N A D P, D P plus दो एफ ए डी और दो ए डी पी, दो P I H two O का मॉलिक्यूल यूज होके चार कार्बन डाइऑक्साइड मॉलिक्यूल, सॉरी चार कार्बन डाइऑक्साइड, चार carbon dioxide molecule, six N A D P H, दो की बात हो रही है यहाँ पे, तो आधा आधा करते चलिए, दो अगर एक एसिटाइल कोएंजाइम आप कंसीडर कर रहे हैं, तीन, दो एफ ए डी एच मतलब एक, दो ए टी पी मतलब एक, तो इतना मॉलिक्यूल मिलेगा अगर आप एक एसिटाइल कोएंजाइम को कंसीडर करते हैं। ये अपने आप कॉपी में लिख लीजिएगा, और अगर दो को करते हैं तो इतना आपको मिलेगा, ठीक है। सिग्निफिकेंस क्या है kreb cycle, क्या जरूरत है kreb cycle होने की। फाइनल pathway है ऑक्सीडेशन ऑफ ग्लूकोज का, यहाँ पे सारे ग्लूकोज का ऑक्सीडेशन हो गया, ठीक है, आपको ऑक्सैलोएसिटेट मिल गया, फैट इस एमिनो एसिड सबका क्या हो गया, ऑक्सीडेशन हो जाता है, ठीक है। बेसिकली आपने ट्रिपल पी pathway पढ़ा तो उसमें क्या हो रहा है, जाइलोज मिल रहा है जो कि क्या है, फैट और अमीनो एसिड का ऑक्सीडेशन करे, तो यहाँ सारे ग्लूकोज फैट ऑक्सीडेशन जितना आपने खाया उसका ऑक्सीडेशन हो गया।
मेनी एनिमल्स होते हैं डिपेंडेंट होते हैं न्यूट्रिएंट पे other than glucose as energy source, ठीक है। Fatty acid undergo beta oxidation to form acetyl coenzyme. आपको फैटी एसिड का ऑक्सीडेशन पढ़ना है तो इसमें बीटा ऑक्सीडेशन होता है जो कि अल्टीमेटली एंटर करता है kreb cycle में। It is major source of ATP production, ये एटीपी प्रोडक्शन का मेजर सोर्स है। Large amount of ATP is produce after complete oxidation of nutrient. जब कंप्लीट ऑक्सीडेशन हो जाता है तो आप देखेंगे आपको एटीपी काउंट करना भी मिलेगा, जिसमें बत्तीस एटीपी, छत्तीस, अट्ठाईस, थर्टी एट में आप कंफ्यूज रहते हैं, उसको भी मैं क्लियर करूंगी। तो यहाँ पे क्या हो गया, आपका टोटल kreb cycle में ऑक्सीडेशन हो गया। अब हम जो साइकिल पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे आपका इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन, और वो जो इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन है वहां आपको पता चलेगा कि किस तरीके से प्रोडक्शन होता है और कैसे चीजें बनती हैं, ठीक है। ऑक्सीडेटिव फॉस्फोरिलेशन जो कि पढ़ेंगे हम नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। Thank you everyone.